देटिंग के 6 महीने बाद ही रवीना टंडन ने रचा ली थी अनिल थडानी से शादी इस सेक्टर की वज़े से तूटा था दिल मोहरा, शूल, दमन और सत्ता जैसी फिल्मों में दमदार अभिने करने वाली रवीना टंडन का आज जन्म दिन है रवीना ने अपने करियर की शुरुआत सल्मान के साथ फिल्म पत्थर के फूल, 1991 के जर्य की थी लेकिन उन्हें काम्यावी फिल्म मोहरा, 1994 से मिली टिप टिप बरसा पानी गाने पर पानी में आग लगाने वाली एक ट्रेस रवीना टंडन सकल अभिनेतरी होने के साथ साथ मॉडल और प्रोड्यूसर भी है रवीना को बॉलेवुड में 28 साल हो चुके हैं इतने आर्सों के बाद भी रवीना का चार्म आज भी लोगों के जैहन में उतना ही है जितना की पहले था रवीना की फिल्म में जितनी चर्चा का विशे रही उतना ही उनका अक्षे कुमार के साथ अफेयर तो चलिए आपको रवीना और अक्षे की लव स्टोरी के बारे में बताते हैं जो अधूरी रह गई एक वक्त ऐसा था जब बला की खूबसूरत रवीना टंडन का दिल अक्षे कुमार के लिए धर्गता था कहा दाता है कि इन दोनों के प्यार की शुरुआत साल 1994 में रिलीज फिल्म मोहरा की शूटिंग के धोरान से हुई थी यह फिल्म तो सुपर हिट रही और इन दोनों की ओन स्क्रीन के मिस्ट्री को खूब पसंद किया गया था जिसकी एक वजह हिन दोनों की नजदीकियों को बताया गया इस फिल्म के बाद दोनों को एक साथ कई मौकों पर हाथ में हाथ ठामे देखा गया यहां तक की ऐसी भी खबरे आने लगी थी कि यह दोनों किसी भी वक्त शादी की तारीख का इलान कर सकते हैं कहा जाता है कि रवीना ने एक वक्त पर फिल्म साइन करना भी बंद कर दिया था रवीना के इस कदम के पीछे की बजह अक्षे को बताया गया कहा जाता है कि अक्षे चाहते थे कि वे हाउस वाइप रहें 1999 में स्टार अजस्ट को दिये गए इंटर्व्यू में रवीना ने कहा था दैश अक्षे ने कहा है कि फिल्म का आखरी शूट खत्म होते ही वे उनसे शादी कर लेंगे इस इंटर्व्यू के दोरान रवीना ने यह भी कहा था कि अक्षे और उन्होंने मंदिर में जाकर चुपके से सगाई भी कर ली है रवीना टंडन के अनुसार दैश अक्षे को इस बात का डर था कि अगर सगाई की खबर बाहर आ जाएगी तो उनकी करियर पर खराब असर पड़ सकता है यहां तक की महिला फैंस पर भी उस वक्त ऐसी खबरें आने लगी की अक्षे रवीना के साथ साथ शिल्पा शेटी को भी डेट कर रहे हैं रवीना बहुत परिशान हो गई थी जिस वज़े से उन्होंने अक्षे से रिष्टा तोड़ दिया इसके बाद रवीना ने अनिल थडानी से शादी की अनिल थडानी की रवीना दूसरी पत्नी है इन दोनों ने राजस्थान में 22 फरवरी 2004 को शादी कर ली शादी से पहले ही रवीना टंडन ने दो बेटियों को गोद लिया था जिनका नाम पूजा और छाया है शादी के ब इसके बाद रवीना के अनिल से दो बच्चे है रशा और अनबीर